जय माता दी पस्चात आप किसी को भी बहुत ही सरल तरीके से अपने वश में कर सकते हैं यानि के इतने आसान तरीके से आप उसको अपने वश में कर सकते हैं जितना आपने सोचा भी नहीं होगा क्योंकि अक्सर लोग जो है वो फोटोज के माध्यम से ही अपने प्रेमी या प्रेमिका को अपनी और खीचने का प्रयास करते हैं उसको अपनी और आकरशित करने का प्रयास करते हैं लेकिन ये जो आज टोटका मैं आपको बताने जारी हूँ इसके माध्यम से मात्र आपको उसका नाम पता होना चाहिए नाम पता होने के बाद सिर्फ और सिर्फ नाम से ही आप उसको अपने वश में कर लेंगे कि वह कोई भी व्यक्ति आपको देख नहीं पाए जब आप इस टोटके को कर रहे हो आपके मन में सिर्फ वह व्यक्ति होना चाहिए जिसको आप चाहते हैं जिसको पाना चाहते हैं, जिसको अपनी और आकरशित करना चाहते हैं, जिसको अपने वश में करना चाहते हैं, और साथ में होने चाहिए सिर्फ आप, यानि के आपके मन के अंदर वह व्यक्ति और आप, इन दो चीजों के अलावा महां पर और कोई नहीं होना चाहिए, आपक तो एक कागज लेना होगा, इस कागज के उपर आपको लाल रंग के मारकर से, जिस व्यक्ति को आप चाहते हैं, चाहे वह इस्तरी हो या फिर वह हो पुरुष, आपको उसका नाम लिखना है, नाम लिखने के बाद आपको प्लस का साइन लगाना है, उसके नीचे आपको अप साथ बार उच्चारन करना है, उच्चारन करने के पस्चात आप इस कागज को जिस तरफ आपके पैर होते हैं, यानि कि आप बेड पर जब सोते हैं, तो जिस दिशा में आपके पैर होते हैं, अपने पैरों के नीचे, गद्दे के नीचे इस कागज को दबा कर रख देना ह फिर सुबह उठने के बाद आपको इसनान करना है और इसनान करने के बाद इस कागज को चुपके से हर किसी की निगाहों से बचाते हुए लेकर जाना है और बहते जल में प्रभा कर देना है प्रभा करने के बाद आप अपने घर भी नहीं पहुचेंगे और वो व्यक्ति आपकी और दोड़ा चला आएगा आप यकीन मानिए बहुत ही असरदार उपाय है बहुत ही असरदार टोटका है जिसको करने के बहुत तेजी से आपका प्यार आपकी और दोड़ा चला आएगा मातर एक घंटे के अंदर उसका कॉल आपके पास आ जाएगा आप खुद हैरन रह जाएंगे कि किस प्रकार से ये टोटका आपके लिए फायदे मन साबित होगा बहुत ही सरल टोटका है और हमेशा मैं आपके सामने ऐसे ही आसान सरल सटीक वशी करन के प्रचंट टोटके लेकर उपस्तित होती हूँ अगर आप भी और कोई जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं या फिर टोटके जो हैं आपसे नहीं किये जाते हैं टोटके करवाना चाहते हैं तो आप इस नमबर पर संपर्क कर सकते हैं और गुरु जी से बात कर सकते हैं जैमादादी